गुड मॉर्निंग स्टूरेंग्स कैसे हैं आप सब मैं आशा करते हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे तो मैम आज आपको एक और अनुचेद करवा रहे हैं जिसका नाम है व्ययाम के लाव व्ययाम मिन्स कसरत, exercise हमें आपको मैम भी बताते हैं न कि हमें exercise करने चाहिए उसे हमें बहुत सारे फायदे हैं तो व्ययाम करने से क्या क्या लाव होता है वह हम इस अनुचेद में लिखेंगे आपको मैम ने पहले भी बताया हुआ है कि ये मैम लिखवा रहे हैं अगर आप इसके अलावा आप अपनी तरफ से भी अगर आपको कोई और लाब आता है तो वो भी आप इस अमचेद में लिख सकते हो तो अब हम करेंगे व्यायाम के लाब व्यायाम शब्द का अर्थ है कसरत शरीर को स्वस्थ रखने में व्यायाम का बहुत महत्व है यदि हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा तो मन भी प्रसन रहेगा और हम हर काम आनद से कर सकेंगे आनद में स्खुशों के प्रसन ओकर कर सकेंग और वयाम करने से हमारा शरीर ताकतवर बनता है इससे हमारा शरीर निरोगी रहता है अर्थात हमें कोई भी बिमारी नहीं होती अगर होती भी है तो वो जल्दी ही ठीक हो जाती है तो इससे हमारा शरीर निरोगी रहता है और वयाम करने से आलस दूर भाग जाता है अर्थात ह हम हर काम को सपूर्थी से चुस्ती से एक्टिव होकर करते हैं इससे हमारे श्रीर का रक्त संचार भी खीक रहता है और इससे तवच्चा में भी चमक आ जाती है वयाम करने से श्रीर के विकास के साथ मांसिक विकास भी होता है सभी को वयाम के लिए थोड़ा सा समय अवश्य निकारना चाहिए तो अब आपको पता चला कि वयाम करने से कितने सारे लाब हैं हमारी तवच्चा में चमक रहती हैं हम परिश्रमी आलसी नहीं बनते हैं हम परिश्रमी बनते हैं हमारे श्रीर का रक्त संचार ठीक रहता है हमारे श्रीर क्विकास के साथ साथ हमारा मांसिक विकास भी होता है तब आप सत्कों इस अनुशेत को अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखना भी है और उसे याद भी करना है धन्यवाद